हलो फ्रेंड्स आप सबका स्वागत हैं सिंपेल एंड यूनी किजिन में मेरा नाम है शालनी आज मैं सांभर बनाऊगी इसे बनाना बहुत आसान है वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो आईए सांभर बनाना शुरू करते हैं के लिए सब्सवर्य पहले हमने तीन हंटे भीग हुई अरार की दाल न जना चाहरा रितले हैं इसे हम कुकर में निकाल दें आसमें रिखानी बावण फॉस पानी में जाले कि इतना में श्यून पानिसी एंसे पालं सब्सक्राओं ले लेते के दो सीीटी आने के बाद फिर हम कोकर खोलकिए के यह दे दोस में सब्जी डाल St Л you also spend दोड़ ने सब्सक्राइब स्ब़ते हीifter सब्सक्राइब है कि हमारे सबस्य जगत रख इसकी दो सीटी ले लेते हैं यह दो सीटी जयाने के बाद गेस बंद और फेस का प्रेशर निकल ले देखे आप्यों को किल गल गये थे हैं यह मारी सब्जी अच्छे से इसमें और पैसी सब्सेमें अब मिक्सी कड़ाई गये पर कर देते हैं इस ही हम डालते हैं मेती दाना डाल देते हैं हींग डाल देते हैं और साबत लाल मिट्च हम एक दो डाल देते हैं कद्दुकस की हुई अत्रक डाल देते हैं पारी कटके हुई हरी मिट्च डाल देते हैं कड़ी पत्ते डाल देते हैं और इन सब को अच्छे से लाते हुए बच्छें लगता और प्राइब में बूल डाल देते हैं और उसला को चाहिए पीस के सब बना लेते हैं सामब इस तरीके से बनाने में बहुत टेस्टी लगता है और भूत जीजाड़ स्वादिस लगता है सामभर नगा है इसे हलने दाल राप सांबर मसाला हुआ अब आप सांबर मसाला यह सामभर नहीं, चल्ड रूद में रेस्टाटिक पर यह प्लोड करें जल गो अपने चैनल सांबर मसाला की इसे आप देख भी सकते हैं इसे भी अच्छे से भूल लेते हैं अब हमने ये इमली का पेस्ट लिया है, हमने सूखी इमली को 15-20 मिनिट गुंगुरे पानी में भीगाया था, फिर इसको हमने अच्छे से पीस लिया है, इसका पेस्ट पना लिया है, अब ये जब मिक्स हो जा, इसमे हम दाल और सबजी जो हमने बना के रखी दी साइट से वो और जो सामर मसाले का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है इस अच्छे से मिक्स हो जाते हैं खुश्बू भी आप देखेंगे कि आपको पहुत अच्छी आने लएगे इसे अच्छे से खतका लेते हैं और गैस बंद कर देते हैं अपनी हमारा सामर बन के तैयार है उमीर करती हूँ सामर पसंद आया होगा अपनी राय नीचे कमेंट्स में लिखें वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए इस बटन को प्रेस करें धन्यवाद